हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल हेलो Teacher में। लीव रूल्स के जो question answer है उसकी पीडीएफ जो है अभी देखेंगे। खासकर के ये जो पीडीएफ railway कर्मचारी की है, लेकिन इसमें से बहुत सारे जो रूल्स है डिफेंस के ऊपर भी लागू होते हैं और सेंट्रल डिपार्टमेंट के ऊपर लागू होते हैं। जिसमें से बहुत सारे जो railway के क्वेश्चन छोड़ के बाकी के जो क्वेश्चन है सब रूल जो है सेंट्रल डिवीज़न और अपना डिफेंस के ऊपर ये लागू होते हैं। तो चलो देखते हैं इसमें से जो सभी क्वेश्चन है वो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और अच्छी पीडीएफ है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन है, प्रश्न संख्या वन, रेल कर्मचारी के बिना वेतन अवकाश पर रहने पर किस दर से अर्ध वेतन अवकाश के डेबिट किया जाता है? railway डिपार्टमेंट के लिए भी महत्वपूर्ण पीडीएफ फाइल है ये, जो भी डिपार्टमेंटल एग्जाम देना चाहते हैं और डिफेंस वाले के लिए भी है और सेंट्रल गवर्नमेंट जितने भी एम्प्लॉय आते हैं उनके लिए, सबके लिए इम्पोर्टेंट है। तो रेल कर्मचारी के बिना वेतन अवकाश पर रहने पर किस दर से अर्ध वेतन अवकाश को डेबिट किया जाता है? How will L H A P be debited when a employee is on leave without pay? और इसका जो आंसर है वो आंसर है one by eighteen, at the ratio of one by eighteen, ये इसका आंसर है। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर टू है, who is the competent authority to grant study leave to class three employees? और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा chief personnel officer. Chief personnel officer जो है वो ग वर्ग के कर्मचारियों के लिए स्टडी लीव ऑथराइज पर्सन है, ठीक है। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर थर्ड है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, त्याग पत्र के मामले में अधिकतम कितने दिन के अवकाश का भुगतान किया जा सकता है? How many maximum days of leave enhancement, enhancement can be sanction in the case of resignation from railway service? और इसका जो उत्तर है वो है शेष अवकाश का पचास प्रतिशत, अधिकतम एक सौ पचास दिन, fifty percent of remaining leave but maximum up to one fifty days. इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर है, कारखाना कर्मचारी को कितने प्रतिबंधित अवकाश दे है?
How many R S are granted to workshop staff और railway का जो भी वर्कशॉप स्टाफ रहता है, उसके लिए कितने प्रतिबंधित अवकाश दिए हैं तो इसका जो आंसर हो जाएगा नील, कुछ नहीं। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है। एक अर्ध वर्ष की अवधि में अधिकतम कितना अर्ध वेतन अवकाश देय है? तो ये जो क्वेश्चन है, ये सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। अपने डिफेंस के लिए भी ये क्वेश्चन लागू होता है। एक अर्ध वर्ष की अवधि में अधिकतम कितना अर्ध वेतन अवकाश देय है? How many maximum days of H L L P H L A P may be granted in a six month period और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा टेन डेज़ दस दिन, ठीक है? इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रश्न संख्या छः है। क्या किसी रेल कर्मचारी द्वारा एक ही समय में दस आकस्मिक अवकाश ली जा सकती है? Can a railway employee avail ten days C L at a time तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यस हाँ। तो ये railway कर्मचारी के द्वारा कंटिन्यू जो टेन डेज़ की सी एल है वो ली जा सकती है। अपने लिए ये टेन डेज़ की सीएल का नियम नहीं है, ठीक है। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर सेवन है, लाइन स्टाफ को कितना प्रतिबंधित अवकाश देय है? How many R S are granted to line staff और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा नील, कुछ नहीं। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आठ है, ग्रुप सी कर्मचारी को इंडिया लीव की स्वीकृति कौन कर सकता है? Who is the competent authority to the grant E X Indian leave to class three employee और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा मंडल रेल प्रबंधक, डिविजनल railway मैनेजर। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, आकस्मिक अवकाश किस अवकाश के साथ स्वीकृत नहीं किया जा सकता? और इस with which kind of leave C L can not be granted और इसका जो आंसर दिया है ज्वाइनिंग टाइम के साथ, विथ ज्वाइनिंग टाइम। तो सी एल जो है किसी भी लीव के साथ अपन नहीं लगा सकते हैं। इधर ज्वाइनिंग टाइम भला ही आंसर दिया हो विद ज्वाइनिंग टाइम, बस जो सी एल है अपन किसी लीव के साथ इसको नहीं लगा सकते हैं, सी एल के साथ कोई लीव नहीं लगती है। इसके बाद का जो प्रश्न संख्या दस है, अवकाश नकदीकरण की अधिकतम सीमा क्या है? What is the maximum limit of leave assessment तो इसका जो आंसर है वो है थ्री हंड्रेड डेज, तीन सौ दिन। तो ये क्वेश्चन अपने लिए भी लागू होता है।
तीन सौ दिन तक का जो लीव है अपन बेच सकते हैं, ठीक है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, क्या भारत के बाहर उन विषयों हेतु अध्ययन अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है जिसकी समुचित व्यवस्था भारत में है? क्या ex India study leave be granted for the subject that are well studied management in India? तो भारत के बाहर उन विषय हेतु अध्ययन मतलब जो जिस विषयों का अध्ययन भारत में उपलब्ध है तो उसके लिए विदेश में जाने की अनुमति मिलती है कि नहीं मिलती है, उसके लिए जो है स्टडी लीव एक्सेप्ट होती है, ग्रांटेड होती है कि नहीं होती है। तो इसके आंसर हो जाएगा नो, नहीं होती है। और ये क्वेश्चन सभी सेंट्रल डिवीजन के लिए लागू होता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बारह है, अधिकारियों को एक्स इंडिया लीव की स्वीकृति कौन दे सकता है? Who is the competent authority to grant ex India leave to grant gazetted officer? और इसका जो आंसर हो जाएगा railway बोर्ड। इसके बाद ये railway की पीडीएफ है, इसलिए यहाँ पे जो भी आंसर आएंगे वो railway बोर्ड से निगडित होंगे। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। कुछ कुछ क्वेश्चन जो है सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए लागू होते हैं, नहीं तो ये railway की पीडीएफ है। आधे से ज़्यादा जो क्वेश्चन है सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए यहाँ से लागू होंगे। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर तेरह है, कनिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी के नीचे के अधिकारी द्वारा त्याग पत्र का नोटिस देने के बाद एवं त्याग पत्र स्वीकार किए जाने के दौरान अवकाश स्वीकृत करने की प्राधिकार किसे है? Who is the authorise to grant leave to the officers belong JAG during the notice period when they tender resignation? और इसका जो आंसर हो जाएगा एडिशनल जनरल मैनेजर, अतिरिक्त महाप्रबंधक। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, whether DRM is competent to grant hospital leave on full average pay beyond 120 days. क्या मध्य railway प्रबंधक एक से बीस दिन से अधिक अवधि का अस्पताल अवकाश पूर्ण वेतन पर एक वर्ष तक स्वीकृत करने में सक्षम है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा हाँ, महाप्रबंधक की कार्यत्वर मंजूरी आवश्यक है। Yes with the post facto sanction of GM. इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, क्या पुरानी किसी छुट्टी को दूसरे प्रकार की छुट्टी में बदला जा सकता है? Can any presential presentialised leave be converted into other kind of leave? तो इसका जो आंसर हो जाएगा यस, हाँ।
इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, जिन रेल कर्मचारियों को अनुशासन एवं अपील नियम के अंतर्गत अनिवार्य सेवानिवृत्ति कर दिया जाता है, क्या उन्हें औसत वेतन छुट्टी का नकदीकरण किया जाएगा? Can such employee who are given compulsory retirement under D A R be sanction with encashment of leave on average pay? इसका भी आंसर यस हाँ हो जाएगा। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, आकस्मिक अवकाश 12 से घटाकर 8 दिन की दिनांक से किया गया। जो पहले आकस्मिक अवकाश जो थे सीएल जो 12 मिलते थे उसको 8 किस दिनांक से किया गया? तो ये क्वेश्चन जो है इसका जो आंसर हो जाएगा since when the CL was reduce from twelve to eight और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है दो जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे से, since of one one nineteen ninety eight. इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर एटीन है, अराजपत्रित कर्मचारी की कार्यग्रहण अवधि को मध्य railway प्रशासन कितने दिन तक बढ़ा सकते हैं? Up to how many days D R M can extend the joining time to N G staff? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा अप टू थर्टी डेज, तीस दिनों तक। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, क्या विकलांग खिलाड़ी को विशेष आकस्मिक अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? Can a physically handicap sport person be granted with special CL? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आकस्मिक अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है और इसका जो आंसर है यस। इसके बाद का जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, railway स्कूल शिक्षकों को बीस दिनों के अर्ध वेतन अवकाश की सुविधा पुनः किस तिथि से बहाल की गई है? Since when the facility of twenty days L H A P to railway school teachers has been reopened? और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा since one nine two thousand eight, एक सितंबर दो हज़ार आठ से। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, अर्जित अवकाश नगदीकरण की सुविधा railway में कब से लागू की गई? Since when has the provision of leave encashment been started in railway? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वन सितंबर 2008 से, सिंस वन नाइन टू थाउजेंड एट। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, अर्जित अवकाश नकदीकरण का दावा कितने वर्ष पश्चात पुनः किया जा सकता है? After how many years can leave in encashment against the claim After how many years can leave encashment against the claim? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आफ्टर टू ईयर्स, दो वर्ष बाद। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, लिपिक वर्गीय कर्मचारी को एक कैलेंडर वर्ष में कितने प्रतिबंधित अवकाश मिलते हैं? How many R S are given to ministerial staff in a calendar year? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दो। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, चाइल्ड केयर अवकाश कितने बच्चों तक दिया जाता है? तो ये क्वेश्चन सभी के लिए लागू होता है, सभी सेंट्रल डिवीजन के लिए क्वेश्चन लागू होता है, सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए क्वेश्चन लागू होता है, डिफेंस के लिए भी ये क्वेश्चन लागू होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, चाइल्ड केयर अवकाश कितने बच्चों तक दिया होता है? Up to how many children child care leave is admissible? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा दो जीवित बच्चों तक, up to two serving children, up to two surviving children. इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, अर्जित अवकाश एक साथ कितने दिनों तक स्वीकृत किया जा सकता है? How many days of L A P can be sanction in one spell? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा वन एटी डेज, एक सौ अस्सी दिन तक। और ये भी क्वेश्चन सभी के लिए लागू होता है, सभी सेंट्रल डिवीजन के लिए लागू होता है, सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, क्या अस्थायी कर्मचारी को अर्जन शोध अवकाश दिया जा सकता है? Can a temporary railway employee be granted leave not due? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यस, हाँ, दिया जा सकता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, चिकित्सा प्रमाण पत्र पर पूरे सेवा काल में अधिकतम कितने दिन तक अर्जन शोध अवकाश दिया जा सकता है? How many maximum days of leave not due can be granted on medical certificate in entire services, entire service? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री सिक्सटी डेज। और ये भी क्वेश्चन सभी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, थ्री सिक्सटी डेज का है जो है लीव नॉट ड्यू मिलता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, एक समय में अधिकतम कितने दिन तक अर्जन शोध अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? How many days leave not due can be granted in a spell? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइन्टी डेज। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, स्पेशल क्लास अप्रेंटिस को पूरी ऋतुका पर कितने दिनों का अवकाश मिलता है? How many days of leave is granted to special class apprentice on full stipend? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एक माह, one month in one year. इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी है, यांत्रिक प्रशिक्षु को अवधि आदि वृत्तिका पर एक कैलेंडर वर्ष में कितनी छुट्टियां स्वीकृत की जा सकती है? How many days of leave is granted to Mechanic apprentice on half stipend in a calendar year? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ट्वेंटी डेज, बीस दिनों तक। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, ट्रेड अप्रेंटिस को एक कैलेंडर वर्ष में पूरी वृत्तिका पर कितनी छुट्टियाँ मिलती है? How many days of leave is granted to trade apprentice on full stipend? और ये भी सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। इसका जो आंसर है ट्वेल्व डेज, बारह दिन। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, ट्रेड अप्रेंटिस को एक कैलेंडर वर्ष में आधी वृत्तिका पर कितनी छुट्टियाँ मिलती है? How many days of leave is granted to trade apprentice on half stipend? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा फिफ्टीन डेज, पंद्रह दिन। जिसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, अर्जित अवकाश के नकदीकरण के समय कर्मचारी के अवकाश खाते में कितने दिनों का अर्जित अवकाश शेष रहना चाहिए? How many days of leave on average pay should be available in the balance of leave account of the railway employee at the time of granted leave encashment? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो थर्टी डेज है और ये भी क्वेश्चन सभी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, क्या अर्जित अवकाश के नकदीकरण की गणना करते समय मकान किराया भत्ता एवं परिवहन भत्ते की भी शामिल किया जाता है? Whether H R A and T A can be included with calculating for leave encashment? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो नहीं, ये भी सभी डिपार्टमेंट के लिए क्वेश्चन लागू होता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, किसी रेल कर्मचारी के दो से कम जीवित बच्चे हैं तथा वह किसी बच्चे को गोद लेता है तो उसे कितने दिनों का पितृत्व अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? How many days of paternity leave can be granted to a railway employee if he adopt a child can being less than two alive children? तो इसका जो करेक्ट आंसर है पंद्रह दिन, बच्चे की आयु एक वर्ष से कम होनी चाहिए। और ये भी रूल जो है सभी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है, fifteen days provided the age of adopted child should be less than one year. इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, विशेष अशक्तता अवकाश की अधिकतम सीमा कितनी है? What is the maximum limit of special disability leave? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ट्वेंटी फोर मंथ, चौबीस माह। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, अगवा व्यक्ति को कब अशक्तता का अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? When disability leave can be granted to kidnap employee? और इसका जो आंसर है जब अस्पताल में भर्ती हो एवं इलाज ले रहा हो। When admitted in hospital and undergoing treatment. इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, स्पेशल अशक्तता अवकाश किसे स्वीकृत किया जा सकता है?
To whom special disability leave can be granted और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा स्थायी एवं अस्थायी रेल कर्मचारी को permanent and temporary railway employees. इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, सभी प्रकार के अवकाश मिलाकर पूरे सेवा काल में अधिकतम कितने दिनों का अध्ययन अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? और ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है, सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। How many how maximum days of study leave can be granted including all kinds of leave और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ट्वेंटी फोर मंथ। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अध्ययन अवकाश में कर्मचारियों को वेतन भुगतान किस प्रकार किया जाएगा? How will be the salary draw to an employee on study leave तो इसका जो आंसर है वो है क्वेल छुट्टी वेतन तथा महंगाई भत्ता leave salary and D A there on. इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, अस्पताल अवकाश किसे स्वीकृत किया जा सकता है? To whom hospital leave can be granted और इसका जो आंसर हो जाएगा ग्रुप सी एवं ग्रुप डी रेल कर्मचारियों के लिए, to class three and class four railway employees. इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, विकलांग कर्मचारियों को एक वर्ष में अधिकतम कितने दिनों का आकस्मिक अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? How many maximum days of CL can be granted to handicap employees in a year और इसका जो आंसर हो जाएगा, लिपिक वर्गीय विकलांग कर्मचारियों को बारह दिन, twelve days to ministerial handicapped employees. इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, एक हज़ार किलोमीटर दूरी तक स्थानांतर पर कितने दिनों की कार्यग्रहण अवधि मिलती है? और ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए, सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। How many days of joining time is permissible on transfer up to one thousand kilometre और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है टेन डेज, टेन दस दिन। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है, सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लागू होता है। 2000 किलोमीटर दूरी तक स्थानांतर पर कितने दिनों का कार्यग्रहण अवधि मिलता है? How many days of joining time is permissible on transfer up to two thousand kilometre इसका भी आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा ट्वेल्व डेज, बारह दिन। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, क्या अस्थायी स्थानांतर पर भी कार्यग्रहण अवधि मिलती है? Whether joining time is permissible on temporary transfer तो इसका जो आंसर हो जाएगा नहीं, और ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, रेल कर्मचारी सभी तरह की छुट्टियां मिलाकर प्रसूति अवकाश में रहते समय लाइसेंस फीस पर कितने दिनों तक railway क्वार्टर रख सकता है? Up to what period can a railway employee retain railway quarter on licence fee during maternity leave including all kinds of leave तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा एक साल, वन ईयर। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, सेवानिवृत्ति पर एल ए पी और एल एच पी दोनों को मिलाकर कुल कितनी छुट्टियों का नकदीकरण किया जा सकता है?
How many days of leave encashment including L H A P can be sanction at a time of retirement? और ये भी, इसका भी आंसर हो जाएगा 300 दिन, और ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। 300 डेज, 300 डेज। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 है, एल एच ए पी नकदीकरण का प्रावधान कब से प्रभावी हुआ? Since when the provision of L H A P encashment came to force. और इसका आंसर हो जाएगा एक नौ दो हज़ार आठ से, वन नाइन टू थाउजेंड एट। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 49 है, क्या कर्मचारी की मृत्यु पर उसके पिता को लीव इनकैशमेंट का भुगतान किया जा सकता है? और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और सभी डिपार्टमेंट के लिए क्वेश्चन लागू होता है। Whether the payment of leave encashment can be given to the father of deceased railway employees, तो इसका जो आंसर हो जाएगा हाँ, क्या कर्मचारी की मृत्यु होने पर उसके पिता को लीव इनकैशमेंट का भुगतान किया जा सकता है? इसका जो आंसर है हाँ, किया जा सकता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50 है, मातृत्व अवकाश की अधिकतम सीमा कितनी कर दी गई है? What is the maximum limit of maternity leave? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा 180 दिन, मतलब 6 मंथ। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51 है, और जो क्वेश्चन नंबर 50 है, मातृत्व अवकाश की अधिकतम सीमा कितनी देर कितनी की गई है, वो 180 दिन। इसका जो आंसर है ये सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है, सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए। इसके बाद का जो आंसर है क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51 है, चाइल्ड केयर लीव कितने बच्चे तक दे है, ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। तो चाइल्ड केयर लीव जो है up to how many child childrens child care leave can be granted, और इसका जो आंसर होता है वो केवल दो जीवित बच्चों के लिए, up to two surviving childrens. इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52 है, चाइल्ड केयर लीव के बाद बिना चिकित्सा प्रमाण पत्र के कौन सी छुट्टी ली जा सकती है? Which kind of leave can be granted without medical certificate after C C L? इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा लीव नॉट ड्यू. इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53 है, क्या आधे दिन का अर्जित अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? Can half day L A P be granted? तो इसका जो आंसर हो जाएगा हाँ, केवल वर्कशॉप के स्टाफ के लिए अधिकतम सीमा एक वर्ष में छः बार वर्कशॉप के स्टाफ के लिए मिलेगा, और अधिकतम जो सीमा है इसकी एक वर्ष में छः बार ही मिलेगा। Yes, only to workshop staff with a maximum limit of six time in a year. इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54 है, क्या अर्जित अवकाश बिना स्वीकृत कराए लिया जा सकता है? Can L A P be availed without sanction? तो इसका जो आंसर हो जाएगा नहीं, नहीं लिया जा सकता, इसको सैंक्शन करना जरूरी है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55 है, क्या एल एच ए पी को पहले ही खाते में जमा किया जा सकता है? Can L H A P be credit in leave account in advance? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हाँ।
इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 56 है, यदि किसी कर्मचारी की नियुक्ति वर्ष के मध्य में होती है तो उसे कितना एलएचपी दिया जाता है? If an employee is appointed in the middle of the year, how many L H A P are granted to him? तो इसका जो आंसर हो जाएगा, प्रत्येक पूर्ण माह के लिए फाइव बटा तीन दिन का हिसाब से at the rate of five oblique three for every complete month. इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 57 है, स्वीकृत पाठ्यक्रम के अध्ययन के लिए कितना एल एच ए पी परिणत किया जा सकता है? How many L H A P can be commuted for the purpose of study? और इसका जो आंसर हो जाएगा, पूरे सेवा काल में 180 दिन अधिकतम, maximum 180 days in entire service. इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 58 है, क्या ई ओ एल के सी एल के साथ ले सकते हैं? क्वेश्चन नंबर 58 है, क्या ई ओ एल को सी एल के साथ ले सकते हैं? Can E O L be granted with C L? तो नहीं, मैंने पहले ही बताया कि सी एल के साथ अपन कोई भी छुट्टी नहीं ले सकते हैं। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 59 है, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट में खेलने हेतु क्या चेस के खिलाड़ियों को स्पेशल कैजुअल लीव मंजूर किया जा सकता है? Can special casual leave be granted to chess player for playing national and international tournament? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, हाँ, यस, किया जा सकता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 60 है, एक वर्ष में किसी एक क्षेत्रीय रेल में अधिकतम कितने चिकित्सा अधिकारी को अध्ययन छुट्टी की मंजूरी दी जा सकती है? To how many maximum medical officer can be granted study leave in zonal railway in a year? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी थ्री। इसके बाद मतलब तीन जो है चिकित्सा अधिकारी है जो मैक्सिमम, उसको जो है एक वर्ष में मैक्सिमम तीन ही चिकित्सा अधिकारी को स्टडी लीव की परमिशन दी जा सकती है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 61 है, पितृत्व अवकाश कब मंजूर किया जाता है? क्वेश्चन सभी के लिए लागू होता है, सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। When, when a paternity leave granted, और इसमें जो ऑप्शन दिया है बच्चे के जन्म से पहले, ऑप्शन नंबर बी में दिया है बच्चे के जन्म के बाद, ऑप्शन नंबर सी में दिया है बच्चे के जन्म के पंद्रह दिन पहले तथा जन्म के छः माह बाद तक। Before the birth of child, B option number option number B is after the birth of child, option number C is the fifteen days before the birth of child and child and up to the six month after the birth of child. पितृत्व अवकाश कब मंजूर किया जा सकता है? When is paternity leave granted? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बच्चे के जन्म के पंद्रह दिन पहले तथा जन्म के छः माह बाद तक। और इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है, यदि कोई कर्मचारी सेवानिवृत्ति के समय प्रतिनियुक्ति भत्ता पा रहे हैं तो क्या औसत वेतन छुट्टी के नकदीकरण के लिए वह भत्ता जोड़ा जा सकता है?
Will deputation allowance be included in the calculation of leave on average pay encashment at the time of retirement of the employee who is already getting the same? और इसमें दो ऑप्शन दिए यस और नो, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यस, हाँ। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है, स्काउटिंग ड्यूटी पर जाने पर एक railway कर्मचारी को एक कैलेंडर वर्ष में कितना स्पेशल कैजुअल लीव मंजूर किया जा सकता है? How many days of special CS in a calendar year may be granted to railway employee with on scouting duty? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी थर्टी। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर है, नाटक संगीत जैसे सांस्कृतिक गतिविधियों के लिए एक वर्ष में कितना स्पेशल सीएल मंजूर किया जा सकता है? How many days of special CLs may be granted for culture activities in a year? और इसका भी आंसर हो जाएगा थर्टी डेज, तीस दिन। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है, क्या रेल कर्मचारी द्वारा स्वैच्छिक रक्तदान करने पर स्पेशल सीएल दिया जा सकता है? क्या special CL be granted to railway employee for volunteering blood donation? इसका जो आंसर हो जाएगा यस, हाँ दिया जा सकता है। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है, रेल कर्मचारी उदारीकृत अवकाश नियम कब से लागू किए गए? Since when did railway employee liberalise leave rule come in force? और इसमें जो ऑप्शन दिया है first January nineteen forty nine, second option है first February nineteen forty nine, third option है फर्स्ट फरवरी 1947 और फोर्थ ऑप्शन है फर्स्ट अगस्त 1949। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू वन फरवरी 1949। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67 है, railway स्कूल शिक्षकों को 20 दिनों के अर्धवेतन अवकाश की सुविधा पुनः किस स्थिति से बहाल की गई है? On which date was the facility of 20 days L H P to railway school teachers started? और इसका जो ऑप्शन दिया है एक सितंबर 2008, दूसरा ऑप्शन है 2 अक्टूबर 2008, तीसरा ऑप्शन है 1 जनवरी दो उन्नीस सौ सत्तानवे और चौथा ऑप्शन है 2 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे। तो इसका करेक्ट आंसर आंसर हो जाएगा 1 सितंबर 2008 से। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68 है, सेवा के दौरान अर्जित अवकाश नकदीकरण का भुगतान एक बार में अधिकतम कितने दिनों के लिए किया जा सकता है? For how many maximum days of leave encashment in a spell during the service can be granted? तो ऑप्शन नंबर ए में दिया ट्वेंटी डेज, बी में दिया thirty days, option number C में दिया सिक्सटी डेज और ऑप्शन नंबर फोर में दिया टेन डेज। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number four ten days.
और ये जो क्वेश्चन है सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए भी लागू होता है। ज़्यादा से ज़्यादा जो है एक बार में अधिकतम दस ई को अपन इनकैशमेंट कर सकते हैं। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन है, एक रेल सेवक को एक बार में अधिकतम सभी प्रकार की छुट्टियाँ मिलाकर कितने दिनों तक का अवकाश मंजूर किया जा सकता है? Up to how many days of maximum leave including all kinds of leave can be granted to a railway servant at a time? Option number एक वन में दिया है दो वर्ष तक, ऑप्शन नंबर दो है तीन वर्ष तक, ऑप्शन नंबर तीन है चार वर्ष तक और ऑप्शन नंबर चार है पाँच वर्ष तक। और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पाँच वर्ष तक, फाइव ईयर तक। और ये सभी डिपार्टमेंट के लिए जो है ये क्वेश्चन लागू होता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, विकलांग बच्चों के मामले में कितने आयु तक के बच्चों के लिए संतान देखभाल अवकाश चाइल्ड केयर लीव स्वीकृत किया जा सकता है? In case of handicap childrens up to what age CCL can be granted? Option number एक में दिया है अठारह वर्ष तक, ऑप्शन नंबर दो में दिया है ट्वेंटी वर्ष तक, ऑप्शन नंबर तीन में दिया है ट्वेंटी टू वर्ष तक और ऑप्शन नंबर फोर में दिया है सोलह वर्ष तक। और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, बाईस वर्ष तक, ट्वेंटी टू ईयर्स तक। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है, महिला कर्मचारी को संतान देखभाल अवकाश चाइल्ड केयर लीव एक वर्ष में अधिकतम कितनी बार देय है? What is the maximum limit of CCL granted in year of year to eligible women employee? Option number एक में दिया है दो बार, दो में दिया है तीन बार, ऑप्शन नंबर तीन में दिया है एक बार और ऑप्शन नंबर चार में दिया है कोई सीमा नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, तीन बार। और ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। तो महिला कर्मचारी को संतान देखभाल अवकाश जो है चाइल्ड केयर लीव है, एक वर्ष में अधिकतम तीन बार दी जा सकती है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, अवकाश खाते में अर्जित अवकाश की अधिकतम सीमा तीन सौ दिन कब से लागू है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू जो है, अवकाश खाते में अर्जित अवकाश की अधिकतम सीमा तीन सौ दिन कब से लागू हुई? ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार क्वेश्चन जो है पूछा जा चुका है। तो इसका जो ऑप्शन दिया है एक सात उन्नीस सौ सत्तानवे, ऑप्शन दो में दिया है एक नौ उन्नीस दो हज़ार आठ, ऑप्शन नंबर तीन में दिया है एक एक उन्नीस सौ छियानवे और ऑप्शन नंबर चार में दिया है एक एक उन्नीस सौ सत्तानवे। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, एक सात उन्नीस सौ सत्तानवे। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है, कितने वर्ष की सेवा पूर्ण करने पर अस्थायी कर्मचारी को अर्जन्य शुद्ध अवकाश मंजूर किया जा सकता है? On how many years of completion of service a temporary employee can be granted leave not due? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, वन ईयर, एक वर्ष की जो सेवा देने के बाद जो है अस्थायी कर्मचारी को अर्जन्य शुद्ध अवकाश दिया जा सकता है। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है, स्पेशल क्लास रेल अप्रेंटिस को एक वर्ष में पूर्ण वृत्तिका पर कितने दिन का अवकाश मिलता है? How many days of leave on full stipend are granted to special class railway apprentice in a year? एक में दिया है एक माह, दो में दिया है दो माह, तीन में दिया है पंद्रह दिन, चार में दिया है सात दिन और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक माह, वन मंथ। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है, मैकेनिक अप्रेंटिस को चिकित्सा प्रमाण पत्र के आधार पर आधी वृत्तिका पर एक कैलेंडर वर्ष में कितने दिनों की छुट्टी मंजूर की जा सकती है? How many days of leave on half stipend can be granted to mechanic apprentice on medical certificate in a year? Option number A में दिया एक माह, दो में दिया बीस दिन और तीन में दिया पंद्रह दिन और चार में दिया दस दिन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी डेज, बीस दिन। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है, अर्जित अवकाश नकदीकरण के समय कर्मचारियों के अवकाश खाते में कितने दिन का अर्जित अवकाश शेष रहना चाहिए? How many days of L A P should be in balance while granting leave encashment at a employee? Option number एक में दिया है दो माह, बी में दो में दिया है तीन माह, तीन में दिया है पंद्रह दिन और चार में दिया है थर्टी दिन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा थर्टी डेज, तीस दिन। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन है, रेल कर्मचारी को एक बार में अधिकतम कितने दिनों का अध्ययन अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? How many maximum days of study leave can be granted at a time to railway employees? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ट्वेल्थ मंथ, बारह माह। ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है, हज़ार किलोमीटर दूरी तक स्थानांतर पर कितने दिनों का कार्यक्रम अवधि मिलता है? ये जो क्वेश्चन है देख लिया है अभी अपन ने, इसको स्किप कर लेते हैं, इसका आंसर जान लेते हैं, वो है टेन डेज, दस दिन का। और इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है, सेवानिवृत्ति पर अर्जित अवकाश और आधे वेतन पर अवकाश दोनों को मिलाकर कुल कितनी छुट्टियों का नकदीकरण इनकैशमेंट किया जा सकता है? ये भी क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। इसका भी आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा तीन सौ डे, थ्री हंड्रेड डेज। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एटी है, महिला कर्मचारी को कितने दिनों का मातृत्व छुट्टी देय है? और इसका जो करेक्ट आंसर है वो है एक सौ अस्सी दिन। कुछ कुछ क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एटी वन है, किन कर्मचारियों को आधे दिन का अर्जित अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? To whom half pay L A P can be granted. और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा workshop staff, only to the workshop staff. इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एटी टू है, एक समय में अधिकतम कितना एल एच ए पी स्वीकृत किया जा सकता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा चौबीस मंथ। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये।
दो साल का जो है एक समय में अधिकतम एल एच ए पी स्वीकृत किया जा सकता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एटी थ्री है, सेवा के दौरान अवकाश के दो नकदीकरण के बीच कितने समय का अंतराल होना चाहिए? और ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। सेवा के दौरान अवकाश के दो नकदीकरण के बीच कितने समय का अंतर होना चाहिए? What is the difference of period between two level two leave encashment? Option number A में दिया दो वर्ष, बी में दिया तीन वर्ष, सी में दिया एक वर्ष और चार में दिया पाँच वर्ष। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा option number one, two years. इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एटी फोर है, मतलब अगर आप एक बार इनकैशमेंट कर लेते हैं लीव को तो उसके बाद जो है सीधा आप दो साल के बाद ही दोबारा इनकैशमेंट कर सकते हैं। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एटी फोर है, कितने जीवित बच्चे विद्यमान होने की स्थिति में महिला रेल कर्मचारी को प्रस्तुति अवकाश दिए हैं? और ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कितने जीवित बच्चे विद्यमान होने की स्थिति में महिला रेल कर्मचारी को प्रसूति अवकाश दिए हैं? Up to how many surviving children a female employee can be granted maternity leave? और इसका जो ऑप्शन दिया है, पहला जो ऑप्शन है वन जीवित बच्चा, दूसरा ऑप्शन है टू जीवित बच्चे, ऑप्शन नंबर थ्री है तीन जीवित बच्चे, फोर में इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा एक जीवित बच्चा। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर एटी फाइव है, महिला कर्मचारियों को पूरे सेवा काल में गर्भपात की अवस्था में अधिकतम कितने दिन का मातृत्व अवकाश दिया है? और ये क्वेश्चन भी सभी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। महिला कर्मचारी को पूरे सेवा काल में गर्भपात की अवस्था में अधिकतम कितने दिन का मातृत्व अवकाश दिया है? How many days of maximum maternity leave can be granted to a female employee during entire service in the case of abortion? तो ये ऑप्शन नंबर एक में दिया सात दिन, ऑप्शन नंबर दो में दिया पंद्रह दिन, ऑप्शन नंबर तीन में दिया फोर्टी फाइव दिन और ऑप्शन नंबर फोर में दिया नाइन्टी दिन। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा फोर्टी फाइव डेज। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, सभी डिपार्टमेंट के लिए क्वेश्चन लागू होता है। इसके बाद है रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। पुरुष रेल कर्मचारी को डैश दिन का पितृत्व अवकाश दिया है। तो dash dash of paternity leave to male employee are granted. और ये जो खाली railway के लिए लागू नहीं होता है, ये पूरे सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। और इसका जो आंसर है वो है फिफ्टीन डेज, पंद्रह दिन। इसके बाद जो है क्वेश्चन, रेल कर्मचारी को पूरे सेवा काल में दिन का अनार्जित अवकाश लीव not due दे है। तो ये तीन सौ साठ दिन का है, तीन सौ से तीन सौ साठ दिन का जो है लीव not due सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। Three sixty days of leave not due are granted to employees in entire service. इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर एटी एट है, प्रत्येक कैलेंडर वर्ष की डैश एवं डैश की तिथि व माह में कर्मचारी के खाते में पंद्रह पंद्रह दिन की औसत वेतन की छुट्टी जमा की जाएगी।
तो प्रत्येक कैलेंडर वर्ष के पहले डैश में आएगा पहली जनवरी और एवं पहली जुलाई। प्रत्येक कैलेंडर वर्ष की पहली जनवरी एवं पहली जुलाई की तिथि में माह में कर्मचारी के खाते में जो है पंद्रह पंद्रह दिन की औसत वेतन की छुट्टी जो है जमा की जाती है। तो ई जो है पहले जो मिलते हैं पहले जनवरी को पंद्रह दिन और उसके बाद जो मिलते हैं पहली जुलाई को पंद्रह दिन। On first January of and first July in every calendar year fifteen days of L A P R credit in employees leave account. इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 89 है, असीमित अवधि की अस्पताल छुट्टी स्वीकृत करने के लिए सक्षम प्राधिकारी कौन है? Is the competent authority to the grant unlimited hospital leave. तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा जीएम महाप्रबंधक। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 19 है, अस्पताल छुट्टी के दौरान 120 दिन से अधिक समय की छुट्टी का वेतन अर्जित अवकाश के बराबर की सिफारिश पर दिया जा सकता है। Hospital leave beyond 120 days on full average pay granted with the recommendation of, और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा सीएमएस मुख्य चिकित्सा अधिकारी। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91 है, प्रसव की तिथि से डैश की अवधि तक प्रत्युत्तर अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है। Up to dash month from the date of birth of child paternity leave can be granted, और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा छः माह, सिक्स मंथ, और ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92 है, रेल कर्मचारी द्वारा पूरे सेवा काल में अधिकतम दिनों के अर्जित अवकाश का नकदीकरण किया जा सकता है। ये क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। Maximum days of leave encashment can be granted to rail employee during the entire services, और ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये भी सभी डिपार्ट सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। जो मैक्सिमम है सिक्सटी दिन का जो है अर्जित अवकाश का नकदीकरण अपन पूरे सेवा काल में कर सकते हैं। और एक बार नक, मतलब इनकैशमेंट लीव इनकैशमेंट करने के बाद सीधा दो साल के बाद कर सकते हैं, दो साल तक कोई लीव इनकैशमेंट नहीं होता है। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93 है, 93 क्वेश्चन नंबर 93 है, चाइल्ड केयर लीव की अधिकतम सीमा कितनी है? तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो चाइल्ड केयर लीव की जो अधिकतम सीमा कितनी है, the maximum limit of child care leave, तो इसकी जो सीमा है वो है 730 दिन, 730 दिन तक ही चाइल्ड केयर लीव मिलती है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94 है, आकस्मिक अवकाश 12 से घटाकर 8 की किस दिनांक को किया गया था? तो इसका जो आंसर है एक एक उन्नीस सौ अट्ठानवे को।
तो ये जो क्वेश्चन नंबर 93 है, चाइल्ड केयर लीव की अधिकतम सीमा जो है 730 दिन है, ये सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है, सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 94 है, आकस्मिक अवकाश 12 से घटाकर 8 दिन किस दिनांक को किया गया था? तो एक एक उन्नीस सौ अट्ठानवे को यह किया गया था। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 95 है, अशक्त रेल कर्मचारी को एक कैलेंडर वर्ष में दिनों का स्पेशल आकस्मिक अवकाश दिया जाता है। Days of special casual leave granted disable employee, तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा चार। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 96 है, सेवा के दौरान अर्जित अवकाश नकदीकरण की सुविधा railway में दिनांक से लागू की गई। Leave encashment during the service was started from in railway, तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा one nine two thousand eight.
नहीं ऐसे बैठे नहीं यहाँ पे हुई है।
इसके बाद जो क्वेश्चन है, यदि क्वेश्चन नंबर 97 है, यदि कोई रेल कर्मचारी पिछले छः माह में अनधिकृत तौर पर अनुपस्थित रहता है तो उस अनधिकृत अनुपस्थिति की अवधि का भाग अगले छः माह के लिए औसत वेतन अवकाश जमा करते समय काटा जाएगा।
पूना में।
If a railway employee unauthorized absence during last six months, such period of unauthorized absence is debit at the rate of dash will crediting the leave for next six month.
एक ही लड़का था दो जगह पास।
तो इसका जो आंसर हो जाएगा वन बाय टेन भाग, मतलब वन बाय टेन प्रतिशत।
जो ये हाथ चढ़ा
इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 98 है, ट्रेड अप्रेंटिस को एक कैलेंडर वर्ष में पूरी वृत्तिका पर दिन की छुट्टी मिलती है। Days of leave on full stipend is granted to the trade apprentice in the calendar. इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा ट्वेल्व डेज। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 99 है, किसी रेल कर्मचारी के दो से कम जीवित बच्चे हैं तथा वह आयु के किसी बच्चे को गोद लेता है तो उसे पितृत्व अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है। और railway employee with less than two serving children is granted paternity leave if he adopt a child of year. तो ये क्वेश्चन भी सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक वर्ष से कम का जो बच्चा होता है, लेस देन वन ईयर का जो बच्चा है अडॉप्ट करता है तो उसको पेटर्निटी लीव दी जाती है। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है, विशेष निषिक्ता अवकाश की अधिकतम सीमा कितनी है? Maximum limit of special disability leave is, और ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा ट्वेंटी फोर मंथ, चौबीस माह। इसके बाद जो क्वेश्चन है, question number one zero one है, पूरे सेवा काल में अधिकतम डैश का अध्ययन अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है। ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। Maximum that study leave can be granted in the entire services, तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर मंथ, चौबीस माह। चौबीस माह का जो है अधिकतम अध्ययन अवकाश जो है स्टडी लीव है मिल जाती है। इसके बाद को जो क्वेश्चन है, question number one zero two है, अस्पताल अवकाश केवल डैश कर्मचारियों के लिए स्वीकृत किया जा सकता है।
इलाके में चार हज़ार लगाए।
Hospital leave can be granted only to staff, और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा group C and group D के लिए जो है अस्पताल अवकाश मिलता है।
एक ही जगह something लगाए।
इसके बाद का जो क्वेश्चन है, question number one zero three है,
दो सौ का समथिंग है।
2000 किलोमीटर से अधिक दूरी पर स्थानांतर होने पर दिनों की कार्यग्रहण अवधि मिलती है और ये भी क्वेश्चन रिपीट हो रहा है और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा fifteen days. Fifteen days of joining period is permissible for transfer more than two thousand kilometre. इसके बाद का जो क्वेश्चन है, question number one zero four है, डैश से कम अवधि के अस्थायी स्थानांतर पर कार्यग्रहण अवधि नहीं मिलती है। No joining time is permissible for temporary transfer of less than days. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा one eighty days. One eighty days से कम अवधि के अस्थायी स्थानांतर पर जो है कार्यग्रहण अवधि नहीं दी जाती है। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 105 है, महिला कर्मचारी जिसके दो से कम जीवित बच्चे है द्वारा एक वर्ष तक का बच्चा गोद लेने पर मातृत्व छुट्टी की तरह डैश दिनों की छुट्टी स्वीकृत की जा सकती है। A female employee with less than two alive children on adoption of a child less than one year will get leave a maternity leave. और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा वन एटी डेज, एक सौ अस्सी दिन। फिर है सत्य या असत्य बताइए, सच है कि झूठ है, ट्रू है कि फाल्स है बताना है। दिनांक एक नौ आठ से railway स्कूलों में कार्यरत अध्यापकों को एक वर्ष में औसत वेतन पर दस दिन की छुट्टी की सुविधा के बदले बीस दिन की अर्धवेतन छुट्टी की सुविधा देय है। Twenty days L H A P in lieu of ten days L A P for granted to railway school teacher since one nine zero eight. तो इसका जो करेक्ट आंसर, इसका जो आंसर है ये सत्य है, सही है। इसके बाद जो है लाइन स्टाफ को प्रतिबंधित अवकाश देय है। Line staff are eligible for R H, इसका जो आंसर हो जाएगा फॉल्स हो जाएगा। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 108 है, भारत के बाहर उन विषयों के हेतु अध्ययन अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है जिसकी समुचित व्यवस्था भारत में है, तो ये फॉल्स हो जाएगा। जो अध्ययन भारत में है उसके लिए विदेश में जाने के लिए अध्ययन अवकाश नहीं दिया जा सकता है। इसके बाद जो क्वेश्चन है question number one zero nine है, जिन रेल कर्मचारियों को अनुशासन एवं अपील नियम के अंतर्गत अनिवार्य सेवानिवृत्त कर दिया जाता है उन्हें औसत वेतन छुट्टी का नकदीकरण मंजूर किया जा सकता है। Employees who have been given compulsory retirement under D and E R can be grant leave encashment. तो इसका जो आंसर हो जाएगा सत्य, ये सत्य है। इसके बाद जो है question number one one zero है, 110 नंबर का क्वेश्चन है, चाइल्ड केयर लीव केवल सबसे बड़े दो जीवित बच्चे हेतु दिया जाता है। C C L is permissible up to two eldest children only, और ये भी सत्य है। चाइल्ड केयर लीव का लेखा रेल कर्मचारियों के सेवा अभिलेख के साथ नहीं रखा जाएगा। The account of C C L will not be maintain with the leave account of employee, तो ये फॉल्स है। तो चाइल्ड केयर लीव का जो लेखा है रेल कर्मचारी के सेवा अभिलेख के साथ रखा जाएगा। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर बारह है, ट्रेड अप्रेंटिस को एक कैलेंडर वर्ष में आधी वृत्तिका पर पंद्रह दिन की छुट्टी मिलती है, और ये जो fifteen days of leave on half stipend granted to trade apprentice, ये जो कथन है ये सही कथन है।
इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 113 है, अर्जित अवकाश के नकदीकरण के भुगतान की गणना करते समय मकान किराया भत्ता एवं परिवहन भत्ते के भी शामिल किया जाता है। While calculating leave encashment H R A and transporting allowance will also be added. तो ये असत्य है, क्योंकि अर्जित अवकाश का नकदीकरण जब करते हैं तो उस नकदीकरण में जो एच आर ए और जो टी ए है वो पकड़ा नहीं जाता है। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 114 है, विशेष निःशक्तता अवकाश अस्थायी रेल कर्मचारी को स्वीकृत किया जा सकता है। Special disability leave can be granted to temporary railway employee. तो ये जो कथन है वो सत्य कथन है। इसके बाद जो है संक्षिप्त उत्तर वाले प्रश्न देखने हैं। पूरे सेवा काल में अनुमोदित पाठ्यक्रम के लिए कितने दिन का परिणत अवकाश लिया जा सकता है? How many days of commuted leave for approved course can be granted in entire service. तो इसका जो आंसर है वो है 180 दिन का, और ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 116 है, सेवा के दौरान 60 दिनों के अवकाश का नकदीकरण लेने के उपरांत सेवानिवृत्ति पर 300 दिनों के अवकाश का नकदीकरण देय है या अथवा नहीं। On claiming sixty days claiming sixty days leave encashment during the service thirty three hundred days of leave encashment can be sanction और not can be sanction देय है। सेवा के दौरान जो है साठ दिनों के अवकाश का नकदीकरण लेने के उपरांत जो है तीन सौ दिन का जो है अपन अवकाश नकदीकरण दे सकते हैं। मतलब अगर आप जो दस दस शेयर बेचते हैं, छः छः टप्पे में जो अपन साठ शेयर अलग से बेचते हैं, इसके अलावा जो है तीन सौ जो सॉरी शेयर बोला मैंने, ई जो साठ ई अपन बेचते हैं उसके इनकैशमेंट करते हैं, उसके अलावा जो तीन सौ ई अपन इनकैशमेंट रिटायरमेंट के समय कर सकते हैं। साठ का और ये तीस का कोई संबंध नहीं है इसकी। फिर जो उसका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह है, एक वर्ष में क्षेत्रीय रेल में अधिकतम कितने चिकित्सा अधिकारी का अध्ययन छुट्टी स्वीकृत की जा सकती है? To how many maximum number of doctor in a zonal railway study leave can be granted. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा थ्री। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह, रेल कर्मचारी अवकाश की समाप्ति के बाद कार्य पर लौटते लौटने पर किस अवधि के अंदर लिए गए अवकाश को अन्य प्रकार के अवकाश में परिवर्तित करने के लिए आवेदन दे सकता है? Within what beyond a leave already sanction to employee may be converted into another kind of leave and resumation of duty the duty by the employee. और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्टी दिन की अवधि में, तीस दिन की अवधि में। इसके बाद जो क्वेश्चन है question number one one nine है, अपहृत व्यक्ति को शारीरिक मानसिक प्रताड़ना के कारण अस्पताल में दाखिल करने पर कौन सा अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? Which kind of leave may be granted to sickness of kidnap employee when he admitted in hospital. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा हॉस्पिटल लीव, अस्पताल लीव। इसके बाद जो क्वेश्चन है question number one two zero है, एक सौ बीस नंबर का क्वेश्चन है, वन ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन है, किस अधिकारी द्वारा क और ख रेल सेवकों के अवकाश लेखा नियम प्रारूप में रखे जाएंगे? Who will maintain the leave account of gazetted officer of group and group A and group B. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा अकाउंट ऑफिसर, लेखा अधिकारी।
इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 121 है, जिन रेल कर्मचारी को अनुशासन एवं अपील नियम के अंतर्गत बर्खास्त रेल सेवा से हटाया जा हटा, हटाया अथवा अनिवार्य सेवानिवृत्त करने का निर्णय ले लिया गया है तो क्या उन्हें अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? क्या ना railway employee हुई डिसमिस डिसमिस और रिमोट और given compulsory retirement under D and A R be granted leave? और इसका जो आंसर हो जाएगा नहीं, नो। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 122 है, क्या अवकाश पर विदेश यात्रा में गए हुए रेल कर्मचारियों को अवकाश समाप्ति से पूर्व ड्यूटी पर वापस बुलाने की स्थिति में उसकी हवाई यात्रा व्यय की धन वापसी होगी? यदि हाँ तो किस परिस्थिति में होगी? Whether an employee who is on ex India leave is called back before completion of leave period will be refunded his air travel fare, if yes in which what circumstance? तो इसका जो आंसर हो जाएगा, यदि उसने अपनी छुट्टियों का आधी अवधि या तीन महीने जो भी पहले हो पूर्ण नहीं किया हो तो भारत से उसकी यात्रा व्यय की धन वापसी होगी। If he has not completed his half period of leave or three month period whichever is earlier earlier then his travel fare from India will be refunded. मतलब जितनी भी उसने छुट्टियाँ भरी उसकी आधी अवधि और तीन महीने इसमें जो भी पहले पूरा होगा वो पूर्ण नहीं किया होगा तो उसके जो भत्ता, यात्रा भत्ता वापस किया जाएगा। इसके बाद जो है 123 क्वेश्चन नंबर 123 है, रेल प्रशासन ग्रुप सी व ग्रुप डी कर्मचारी प्राइवेट चिकित्सा प्रमाण पत्र स्वीकार करने की सुविधा को किस अवधि में वापस लिया जा सकता है? In what period the ban of private stick is impose from group C and group D? तो इसका जो आंसर है, ग्रुप गर्मी के मौसम में एक अप्रैल से तीस जून तक एवं दीपावली आदि त्यौहार के दौरान एक अक्टूबर से पंद्रह नवंबर तक की अवधि में। In summer from first April to thirty June या during festival Deepavali E T C from one October to fifteen November. इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी फोर है, कर्मचारियों का कर्मचारियों का मुख्यालय पांडु के पूर्व में किसी स्टेशन पर हो तो औसत वेतन की छुट्टी पर कोलकाता, लखनऊ या पटना को या उनसे होकर जाने पर उसे कितने दिन की अतिरिक्त छुट्टी देय होगी? If the headquarter of employee is in the east of any station to Pandu and the during L A P commences his journey with Kolkata, Lucknow and Patna, how many days of extra leave will be granted to him? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सिक्स डे, छः दिन। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 125 है, कौन सी छुट्टी कर्मचारी के खाते में असीमित संख्या में जमा की जा सकती है?
Which kind of leave can be credited unlimited in the leave account of the employee और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा एल एच ए पी अर्ध औसत वेतन छुट्टी। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी सिक्स है, अस्थायी रेल कर्मचारी को एक बार में अधिकतम कितने दिन की असाधारण छुट्टी स्वीकृत की जा सकती है? How many maximum days of extraordinary leave can be granted at a time of temporary railway employee तो इसका जो ये भी क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है और इसका जो आंसर है वो है चौबीस माह, चौबीस मंथ। इसके बाद क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी सेवन है, स्थायी कर्मचारी को एक बार में कितनी असाधारण छुट्टी स्वीकृत की जा सकती है? How many days of extraordinary leave can be granted at a time of permanent railway employee और इसका जो आंसर हो जाएगा सभी छुट्टियों को मिलाकर पाँच वर्ष तक, ये भी जो क्वेश्चन है सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी एट है, यदि किसी कर्मचारी की नियुक्ति वर्ष के मध्य में होती है तो उसे कितनी एल ए पी दी जाएगी? If employee appointed at the middle of the year, how many days of L A P are granted to him? और ये भी क्वेश्चन अपना रिपीट हो रहा है, तो इसका जो आंसर देखा था वो था प्रत्येक प्रत्येक पूर्ण माह के लिए टू बाय हाफ दिन के हिसाब से, at the rate of two and half days per month. इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी नाइन है। क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी नाइन है, औसत वेतन अवकाश एक साथ कितने दिनों का स्वीकृत किया जा सकता है? How many days of L A P can be granted at a time? और इसका जो आंसर है वन एटी डेज, एक सौ अस्सी दिन। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन थर्टी है, अराजपत्रीय कर्मचारियों की कार्यग्रहण अवधि को विभागाध्यक्ष द्वारा कितने दिन तक बढ़ाया जा सकता है? Up to how many days joining time to N G staff can be extend extended by the head of the department? और इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा थर्टी डे, तीस दिन तक। यदि इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन थर्टी वन है, यदि कर्मचारी उसी स्टेशन पर पदभार ग्रहण करता है तो उसे कार्यग्रहण अवधि कितने दिन की देय होगी? और ये जो क्वेश्चन है सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है, सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए क्वेश्चन लागू होता है। If an employee join duty at the same station, how many days of joining time can be granted to him? और इसका जो आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हो जाएगा अधिकतम एक दिन, मैक्सिमम वन डेज। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन थर्टी टू है, 200 किलोमीटर से अधिक दूरी पर स्थानांतर होने पर हवाई यात्रा के मामले में अधिकतम कितने दिनों की कार्यग्रहण अवधि मिलेगी? और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दो, दो हज़ार किलोमीटर से अधिक दूरी पर स्थानांतर होने पर हवाई यात्रा के मामले में अधिकतम कितने दिनों की कार्यग्रहण अवधि मिलेगी? In the case of travel by air, how many days of joining time is a permissible on transfer to a place which a more than two thousand kilometre? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा बारह दिन, ट्वेल्व डेज। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन थर्टी थ्री है, एक कैलेंडर वर्ष में कितने दिन की अर्ध औसत वेतन की छुट्टी कर्मचारी के खाते में जमा होगी? How many days of L H A P are credited to employees leave account in a calendar year? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ट्वेंटी डेज, बीस दिन। इसके बाद जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन थर्टी फोर है, यदि कोई रेल कर्मचारी पिछले छः माह में अनधिकृत तौर पर अनुपस्थित रहता है तो उस अनधिकृत अनुपस्थिति की अवधि का कितना भाग अगले छः माह में अर्ध औसत वेतन अवकाश एल एच ए पी जमा करते समय काटा जाएगा? और इसका जो करेक्ट आंसर था वह था वन बाय एटीन भाग, मतलब वन बाय एटीन परसेंट। इसके बाद जो क्वेश्चन है, question number one thirty five है, railway डॉक्टर को यदि मेडिसिन तथा शोध संबंधी स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम का अध्ययन करना हो तो महाप्रबंधक के व्यक्तिगत अनुमोदन पर उसे कितने माह की अध्ययन छुट्टी स्वीकृत की जा सकती है? और ये भी जो क्वेश्चन है सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है, डिफेंस के लिए भी ये क्वेश्चन लागू होता है। How many days of study leave to doctor for post graduation course for medicine and research can be granted by personal approval of GM? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा थर्टी सिक्स मंथ, छत्तीस माह। इसके बाद जो क्वेश्चन है, question number one thirty six है, यदि रेल कर्मचारी कार्य ग्रहण अवधि का पूर्ण उपयोग नहीं करता है तो शेष अवधि को कर्मचारी के किस अवकाश खाते में जमा किया जाएगा? If a railway employee does not avail his full joining time, the remaining period will be credited in which kind of leave in? तो इसका जो आंसर हो जाएगा in L A P account, औसत वेतन अवकाश के खाते में। तो ये भी क्वेश्चन सभी के लिए लागू होता है। यदि मतलब किसी गवर्नमेंट कर्मचारी को मान लो कि बारह दिन का जो है ज्वाइनिंग टाइम दिया गया और वो छः दिन में ज्वाइनिंग कर लेता है, तो बाकी बचे जो छः दिन की छुट्टी है उसके एल ए पी अकाउंट में जो ये औसत वेतन अवकाश है उसमें जमा की जाती है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है, question number one thirty seven है, त्यागपत्र के मामले में अधिकतम कितने दिनों के औसत वेतन अवकाश का भुगतान किया जा सकता है? How many maximum days of leave encashment can be sanction in the case of resignation of the employee? तो उसका जो आंसर हो जाएगा, खाते में शेष अवकाश शेष अवकाश का पचास प्रतिशत अधिकतम एक सौ पचास दिन, fifty percent of leave remaining in the in his account subject the maximum one fifty days. त्यागपत्र के मामले में अधिकतम कितने दिनों के औसत वेतन का अवकाश का भुगतान किया जाता है? तो है फिफ्टी प्रतिशत, अधिकतम एक सौ पचास दिन। इसके बाद जो क्वेश्चन है, question number one thirty eight है, अधिकारियों को एक्स इंडिया लीव स्वीकृत कौन देता है? अधिकारी को एक्स इंडिया लीव की स्वीकृति कौन देता है? Who is the competent authority to sanction ex India leave of offers officers? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा railway बोर्ड। इसके बाद जो क्वेश्चन है, question number one thirty nine है, यदि कोई अस्थायी रेल सेवक जिसके एक वर्ष की सेवा पूरी कर ली हो तथा कैंसर रोग से ग्रस्त हो तो उसे पूरे सेवा काल में कितने दिन का अनर्जित अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार ये क्वेश्चन रिपीट होता है, सभी डिपार्टमेंट के लिए क्वेश्चन लागू होता है। यदि कोई अस्थायी रेल सेवक जिसने एक वर्ष की सेवा पूरी कर ली हो तथा कैंसर रोग से ग्रस्त हो तो उसे पूरे सेवा काल में कितने दिन का अनर्जित अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है?
इन तो ये क्वेश्चन जो है सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। In case of temporary railway servant who has completed one year service and suffering from cancer, how many days of leave not due can be granted to him in the entire service? तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा एक सौ साठ, सॉरी तीन सौ साठ दिन, तीन सौ थ्री सिक्सटी डेज। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी है, एक सौ चालीस नंबर का क्वेश्चन है, मैकेनिक अप्रेंटिस को पूरी वृत्तिका पर कितनी छुट्टी स्वीकृत की जा सकती है? How many days of leave on full stipend can be granted to a mechanic apprentice? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सिक्सटीन डेज, सोलह दिन। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी वन है, अवकाश के दौरान विदेश में सेवा अथवा रोजगार हासिल करने के लिए रेल कर्मचारी को किसकी पूर्व स्वीकृति लेनी होगी? Whose prior premises whose prior permission is required for accepting employment in the abroad field on ex India leave? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति। और ये भी क्वेश्चन जो है सभी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है, राष्ट्रपति की मंजूरी लिया जाना आवश्यक है। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी टू है, विशेष परिस्थितियों में रेल कर्मचारियों का पाँच वर्ष से अधिक का लगातार अवकाश कौन स्वीकृत कर सकता है? Who can grant more than five year continuous leave to railway employee in special circumstance? तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा राष्ट्रपति। और ये भी जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी ये भी क्वेश्चन जो है सभी सेंट्रल डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी थ्री है, यदि रेल कर्मचारी परिणत अवकाश में रहते हुए सेवा से स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति दे, देता है तो उक्त परिणत अवकाश को किस छुट्टी के रूप में माना जाएगा? ये पर railway employee giving his voluntary retirement will commuted leave, how to leave will be treated? तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा एल एच ए पी अर्धवेतन छुट्टी के रूप में इसको माना जाएगा। इसके बाद जो क्वेश्चन है question number one forty one one forty four है, परिणत अवकाश में रहते हुए सेवा के सेवा से स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति देने पर रेल कर्मचारी से छुट्टी वेतन किन परिस्थितियों में वसूल नहीं किया जाएगा? In which circumstance the leave payment will not be recovered from the employee when he tender V R while on commuted leave? तो इसका जो आंसर हो जाएगा, यदि रेल कर्मचारी खराब स्वास्थ्य के कारण सेवा से सेवानिवृत्ति देता है तो कर्मचारी से छुट्टी वेतन वसूल नहीं किया जाएगा, अगर स्वास्थ्य खराब होता है तो ही। If railway employee given his V R due to sickness the leave payment will be not recovered. इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 145 है, जो ऊपर का क्वेश्चन है वो भी सभी डिपार्टमेंट के लागू होता है, क्वेश्चन नंबर 144। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर 145 है, जब किसी कर्मचारी को अन्य छुट्टी दे नहीं हो तो उसे कौन सी छुट्टी दी जा सकती है? If any other leave is not due in the leave account of employee, what kind of leave can be granted to him? तो वो है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव, असाधारण छुट्टी। और ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सभी डिपार्टमेंट के लिए क्वेश्चन लागू होता है। अगर आपके खाते में एक भी छुट्टी जमा ना हो और एक भी छुट्टी बची नहीं हो तो आपको जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव असाधारण छुट्टी जो है दी जाती है, लेकिन इसका कोई पेमेंट आपको नहीं मिलता है, ठीक है।
इसके बाद जो है question number one forty six है, क्या संतान दत्तक ग्रहण छुट्टी को अन्य प्रकार के छुट्टी के साथ जोड़ा जा सकता है? Can child adoption leave be combined with any other kind of leave? तो इसका जो आंसर हो जाएगा यस, दूसरे छुट्टी के साथ इसको जोड़ा जा सकता है। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 147 है, विशेष निशक्तता अवकाश में कितने दिनों तक कर्मचारी को औसत वेतन अवकाश की तरह वेतन का भुगतान किया जाएगा? Up to how many days an employee will be granted payment as L A P in the case of special disability leave? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा up to first one twenty days, प्रथम एक सौ एक सौ बीस दिन तक। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 148 है, 148 है, अन्य प्रकार की छुट्टी के साथ मिलाकर अस्पताल छुट्टी अधिकतम कितने दिनों की स्वीकृत की जा सकती है? Up to how many maximum days of hospital leave including other kind of leave can be granted? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा twenty eight month, twenty eight माह तक। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 149 है, कर्मचारी को अस्पताल छुट्टी के दौरान 120 दिनों से अधिक अवधि के लिए औसत वेतन अवकाश के बराबर छुट्टी का वेतन भुगतान करना हो तो किसका कार्योत्तर अनुदान प्राप्त करना आवश्यक है? Whose post facto approval is required for granting hospital leave on a full average pay behind 120 days? और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा हो जाएगा जीएम, जनरल मैनेजर, महाप्रबंधक का। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 150 है, अध्ययन छुट्टी की अवधि को क्या अर्थ सेवा में गिना जाएगा? Will study leave be counted in qualifying service? तो इसका जो आंसर हो जाएगा पदोन्नति, वरिष्ठता, पेंशन व वेतन वृद्धि हेतु हर सेवा में गिना जाएगा। Will be counted for promotion, seniority, pension and increment. इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 151 है, अध्ययन छुट्टी के दौरान कर्मचारियों के वेतन में क्या क्या देय है? What are the elements in permissible as pay during study leave? और छुट्टी के दौरान वेतन व महंगाई भत्ता देय होगा, पे एंड डीए। इसका जो आंसर होता है छुट्टी के दौरान वेतन और महंगाई भत्ता दिया होगा अध्ययन छुट्टी के दौरान। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 152 है, क्या कार्यभार ग्रहण करने की अवधि को आकस्मिक अवकाश के साथ जोड़ा जा सकता है? क्या joining time be combined with C L? तो इसका जो आंसर हो जाएगा नो, नहीं। इसके बाद जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 153 है, अनार्जित छुट्टी कर्मचारी के किस छुट्टी खाते से डेबिट की जाएगी? From which kind of leave leave not due will be debited? और इसका जो आंसर हो जाएगा एल एच ए पी, अर्धवेतन छुट्टी के खाते से इसको जो है डेबिट किया जाएगा। इसके बाद जो क्वेश्चन है 154 है, यदि महिला रेल कर्मचारी के दो से कम जीवित बच्चे है तथा उसमें से विधुर से शादी की हो जिसकी पहली पत्नी से बच्चा है तो उसे तो क्या उसे प्रसूति अवकाश दिया जाएगा? तो ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। यदि महिला रेल कर्मचारी को दो से कम जीवित बच्चे है तथा उसने वैसे विधुर से शादी की हो जिसकी पहली पत्नी से बच्चे है, तो क्या उसे प्रसूति अवकाश दिया हो दिया जाएगा? If a female railway employee with less than two alive children marriage such a widower who already has children from his first wife, then will she get maternity leave? तो ये क्वेश्चन सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है और इसका जो आंसर हो जाएगा हाँ दिया जाएगा। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 155 है, प्रसूति छुट्टी के साथ में बिना डॉक्टरी प्रमाण पत्र के ली गई असाधारण छुट्टी को क्या हर्क सेवा माना जाएगा? Will extraordinary leave taken without medical certificate in continuous of maternity leave be counted as qualifying service? तो इसका जो आंसर हो जाएगा नो, नहीं। और इस क्वेश्चन भी सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। क्या कैलाश मानसरोवर यात्रा में भाग लेने वाले रेल कर्मचारियों को विशेष आकस्मिक अवकाश देय है? Will employees participate in the Kailash Mansarovar Yatra be eligible for special CL? तो इसका जो आंसर हो जाएगा यस, हाँ, विशेष आकस्मिक अवकाश जो है देय है। इसके बाद का जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 157 है, स्वयं के अनुरोध पर स्थानांतर की स्थिति में क्या रेल कर्मचारियों को कार्यग्रहण अवधि की सुविधा मिलेगी? Will railway employee be eligible for joining time in the case of own request transfer? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा नहीं मिलेगी। और इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर 158 है, अगर railway doctor PG course medicine या शोध संबंधी पाठ्यक्रम में तो अध्ययन अवकाश लेता है तो कितनी अवधि का अध्ययन अवकाश स्वीकृत किया जा सकता है? और ये भी क्वेश्चन है सभी डिपार्टमेंट के लिए लागू होता है। If a railway doctor takes leave for PG course medicine और research, how many days study leave can be granted? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो जाएगा छत्तीस माह, और इसके लिए जो है महाप्रबंधक के व्यक्तिगत अनुमोद पर इसे मिलेगा छत्तीस thirty six month with the personal approval of GM. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ये पीडीएफ है और इसमें से आधे से ज़्यादा जो क्वेश्चन है सभी सेंट्रल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के लिए लागू होते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट पीडीएफ है लीव के बारे में, तो आप इसको अच्छे तरह से याद कर लीजिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल अगर हेलो Teacher को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। पिछला जो वीडियो देखे थे शीशे रूल के ऊपर, उसमें जो अभी जो रूल है rule number ten, rule number fourteen, rule number sixteen, rule number eighteen, rule number twenty two, twenty three और ट्वेंटी फोर के ऊपर जो है अलग से अपन खाली रूल का ही वीडियो देखेंगे और बाकी बचे कुचे जो भी क्वेश्चन पेपर है वो जल्द लेने की कोशिश करेंगे। Thank you, धन्यवाद, शुभ रात्रि।